हेलो गाइज कैसे हूँ आप सभी जैश्री किष्णा उमीर है आप सभी अच्छे होंगे आज हम कुछ नया करते हैं आज हम इंग्लिश ग्रामर में टी का करेक्शन करेंगे कि हम टी को टॉटर ना पढ़के अलग-अलग पढ़ा जाता है टी को तो चाथ पढ़ते हैं तो एल-डिश तब टी को चब पढ़ते हैं एक्जामपल-एक्टईूल-ए- Kim अ-च्यूल वर्च्ववल मेच्ववल-पंच्ववल-पंच्ववल-प후 एं-ղउन-षी-विच्ववं-ई-व ए- इस तरह के कैँ ठीक है एक्चुल वर्चुल मेचुल पंचुल अब रूल नमबर सेकेंड ठीक है जब टी के बाद यू आर ई आई तब ठीक है यह तो हम इसको ऐसे लिखेंगे जब किसी वर्ड के अंत में टी के बाद यू आर ई आई तब यू आर ई आई तब टी को चा पढ़ते हैं और यह आपको जहां तक है नहीं भी पता हुगा आज पहली बार पता चले शायर पहले से ही पता हो पता नहों पर पढ़ने में सुनके सही पढ़ते हूं कि हमने सुरू से यही सुना है तो हम आपक के रूप में जैसे structure s t r u c t u r e c के बाद t u r e आ रहा है मतब ठीके बाद तो structure इसको चुक बढ़ रहा है ठीक है fracture f r e c t u r e future nature nat u r e अब rule no.3 s के बाद t i o n i तो उसको करेंगे s t i o n एक रहा है third s के बाद t i o n equal to s t i o n जब जब किसी वर्ड के अंत में t i o n i और t i o n से पहले t i o n से पहले s i तब t ko च पढ़ते हैं एक्जाम्पल जैसे question q u e s t i o n सजेशन digestion ठीक है यह से एक्जाम्पल है आप मेरे माइन में भी इतनी आए तो मैंने इतनी लिखी है आप चाहू तो और भी एड़ कर सकते हैं एक्जाम्पल ठीक है गाइस अब रूल नमा फूर स्टार्ट करते हैं एस का साउंड जैड और जा की तर है कब निकलता है निकलता है पन्ना पलटिंगे गाईज अब हम इसके लिए पीछे लिखा है हमने चलिए लिखना स्टार्ट करते हैं जब एस एस के पहले और बाद में बाद में वो विलाता है तब एस को जा पड़ते हैं एक्जाम्पल जैसे प्लीज, कीज, क्रीज, मूजिक तो एक्जाम्पल है जैसे प्लीज, तो पी पी एड़ एड़ एस ए टी एड़ एस ए टीज पी आर एस ए एस ए मूजिक एम यूज़ एस आई सी तो गाइज इतना ही था आज के लिए तब मैं कमेंट नहीं जाके बताएए कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी मेरे चैनल को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करें थेंक्स फॉर वाचिंग यह आप फुल एंड फाइना लोग देख लीजिए आगे से लिके फ्रंट का और बैट क्योंकि लिखने में दूर से आपको नहीं देख पाया हूँ इसलिए तो यह पास से दिखा दिये जूंकर के थेंक्स फॉर वाचिंग